सो है गाइस, क्या हाल चाल है? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ dogecoin के बारे में, जो कि काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है इस टाइम पर और काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो चुका है कुछ ही दिनों के अंदर। तो गाइस इसके पॉपुलर होने के पीछे एक वजह है, वो है एलन मस्क। क्योंकि गाइस कुछ दिन पहले एलन मस्क ने ट्वीट किया था dogecoin के बारे में, तब से लेकर अब तक बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो चुका है dogecoin. तो गाइस आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि dogecoin होता क्या है, कैसा आप dogecoin पर अकाउंट बना सकते हैं, कैसा आप बाई कर सकते हैं, कैसा आप सेल कर सकते हैं, कैसा आपको अमाउंट डिपॉजिट करना, पूरा प्रोसेस आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। अगर आपने इस वीडियो को एंड तक देखा तो आपको पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी dogecoin के बारे में। तो गाइस अगर आप नहीं जानते कि dogecoin होता क्या है तो आपने कभी ना कभी बिटकॉइन का नाम जरूर सुना होगा। जैसे बिटकॉइन एक cryptocurrency है, उसी तरह से dogecoin भी एक cryptocurrency है। तो गाइस यहाँ पर कुछ लोग ऐसे होंगे जिनको cryptocurrency के बारे में पता है, लेकिन कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी होंगे जिनको cryptocurrency के बारे में बिल्कुल भी नहीं पता होगा। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि cryptocurrency होता क्या है और कैसे आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस जैसे मैं आपको पहले ही बता चुका कि बिटकॉइन और dogecoin दोनों ही एक cryptocurrency है। cryptocurrency को डिजिटल मनी भी कह सकते हैं क्योंकि ये सिर्फ ऑनलाइन ही अवेलेबल होती है, इसे हम फिजिकली लेन देन नहीं कर सकते। तो गाइस आपने देखा होगा जैसे इंडिया में रुपीज़ और यूएसए में डॉलर, इन सभी को जो है गवर्नमेंट इम्पोज करती है। तो गाइस ठीक वैसे ही cryptocurrency को भी पूरी दुनिया में इस्तेमाल में लाया जा रहा है, लेकिन समझने वाली बात यह है कि cryptocurrency के ऊपर गवर्नमेंट का कोई भी हाथ नहीं होता क्योंकि ये डिसेंट्रलाइज करेंसी होती है, इसलिए इनके ऊपर कोई भी एजेंसी या सरकार या फिर कोई भी बोर्ड अधिकार नहीं होता है। इसके चलते इसके प्राइस को रेगुलेट नहीं किया जा सकता है। तो cryptocurrency को और थोड़ा डिटेल में मैं आपको यहाँ पर समझा देता हूँ। तो गाइस cryptocurrency को जैसे मैंने आपको बताया डिजिटल करेंसी भी कहा जाता है। ये एक तरह का डिजिटल एसेट होता है जिसका इस्तेमाल चीज़ों को खरीदने या फिर सर्विसेज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इन करेंसीज में क्रिप्टोग्राफी का इस्तेमाल होता है। ये एक peer to peer electronic system होता है जिसका इस्तेमाल हम इंटरनेट के माध्यम से रेगुलर करेंसीज की जगह में गुड्स और सर्विस को परचेज करने के लिए कर सकते हैं। इस प्रोसेस में सरकार या किसी भी बैंक को बिना बताए भी इस काम को किया जा सकता है। तो चलिए गाइस अब हम बात कर लेते हैं कि dogecoin की शुरुआत कब हुई और किसने की। तो गाइस सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ कि dogecoin की जो शुरुआत हुई थी वो दिसंबर 2013 में हुई थी। तो गाइस dogecoin की शुरुआत आईबीएम के सॉफ्टवेयर इंजीनियर बिली मार्क्स और जैक्सन पाल्मर ने पीयर टू पीयर ट्रांजैक्शन के लिए शुरू किया था। तो गाइस I hope अब आप अच्छे से समझ गए होंगे कि dogecoin है क्या और किस तरह से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। dogecoin को आप फिजिकली लेन देन नहीं कर सकते, यानी कि ऑनलाइन इसको आप लेन देन कर सकते हैं, गुड्स एंड सर्विस को परचेज कर सकते हैं। तो गाइस I hope आपको ये चीज़ अच्छे से समझ आ गई होगी कि cryptocurrency क्या होता है। तो गाइस जैसे कि मैंने आपको बताया कि बिटकॉइन और dogecoin दोनों ही एक cryptocurrency है। तो चलिए अब मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ किस तरह से आप dogecoin को buy कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं, कैसे आपको डिपॉजिट करना है और किस तरह से आप लाखों रुपया कमा सकते हैं dogecoin में इन्वेस्ट करके।
तो गाइस अगर आप बिटकॉइन या फिर dogecoin से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। तो गाइस अगर आपका कोई भी क्वेरीज है, कोई भी क्वेश्चन है dogecoin से रिलेटेड तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए गाइस जान लेते हैं किस तरह से हम इन्वेस्ट कर सकते हैं dogecoin में और कमा सकते हैं लाखों रुपया। तो गाइस dogecoin को कैसे बाय करना है, कैसे सेल करना है, वो सारा प्रोसेस बताने से पहले आप एक बार इस ग्राफ को यहाँ पर देख लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्यारह अप्रैल को जो है one Dogecoin is equal to Indian rupees five rupees था। जी हाँ दोस्तों, एक dogecoin का प्राइस था इंडिया में पाँच रुपये, लेकिन वो बढ़ के एक हफ्ते के अंदर यहाँ पर हो चुका है ट्वेंटी एट रुपीज़। जी हाँ दोस्तों, इस टाइम पर एक doge coin का प्राइस है ट्वेंटी एट रुपीज़। तो यार आप यहीं से इस चीज़ का अंदाज़ा लगा सकते हैं किस तरह से यहाँ पर गेन हो रहा है, किस तरह से यहाँ पर बूस्ट कर रहा है मार्केट और कितना ज़्यादा डिमांड है cryptocurrency का। तो दोस्तों यहाँ पर आप पैसा इन्वेस्ट करके लाखों रुपये यहाँ से आप अर्न कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम जान लेते हैं किस तरह से आपको बाय करना है, सेल करना है, किस तरह से आपको अकाउंट क्रिएट करना है dogecoin में इन्वेस्ट करने के लिए।
तो गाइस dogecoin buy करने के लिए सबसे पहले सिंपली आपको अपना गूगल प्ले स्टोर ओपन कर लेना और यहाँ पर आपको सर्च करना है वज़ीर एक्स बिटकॉइन क्राइडिंग एक्सचेंज। ये वाला ऐप यहाँ पर आपको डाउनलोड कर लेना। मैंने ऑलरेडी इसको डाउनलोड कर लिया है। तो इस तरह का लोगो आपको देखने के लिए मिल जाएगा वज़ीर एक्स, यहाँ पर आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। तो चलिए अब मैं यहाँ पर इसको ओपन करके दिखा देता हूँ कैसे आपको बाय करना है dogecoin. तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इस टाइम पर वज़ीर एक्स ऐप को यहाँ पर डाउनलोड कर लिया है। जैसे मैं यहाँ पर इसको ओपन करता हूँ, ओपन करने के बाद मुझे कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं जितने भी cryptocurrency है सारे यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। इनमें आप जिसमें चाहते हैं उसमें आप बाय कर सकते हैं, इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर बात करने वाला हूँ dogecoin के बारे में, लेकिन उससे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं बिटकॉइन भी आप यहाँ से बाय कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं। तो चलिए फिलहाल मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ dogecoin के बारे में। तो सिंपली मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ dogecoin. तो गाइस यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे, डोज डब्ल्यू आर एक्स और doge U S D T. Third option है डोज I N R. तो इस वाले ऑप्शन पर हमें एक बार क्लिक कर देना, थर्ड वाले ऑप्शन पे। तो गाइस सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं एक dogecoin का प्राइस इस टाइम पर क्या चल रहा है। वन doge coin का प्राइस है बाईस रुपये। जी हाँ दोस्तों, इस टाइम पर बाईस रुपये प्राइस है एक doge coin का। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो ग्राफ है वो ऊपर नीचे यहाँ पर होता रहता है, क्योंकि अभी कल इसका ट्वेंटी एट रुपीज़ चल रहा था, लेकिन इस टाइम पर थोड़ा सा यहाँ पर डाउन हो चुका है। लेकिन इसका मार्केट और ज़्यादा इन फ्यूचर बूम होने वाला है, तो इस पर आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो गाइस स्टार्टिंग में आप थोड़ा कम पैसा यहाँ पर इन्वेस्ट करिए, आपको थोड़ा एक्सपीरियंस भी हो जाएगा, आपको थोड़ा नॉलेज हो जाएगा cryptocurrency के बारे में, तो कैसे आप यहाँ पर लेन देन कर सकते हैं। तो गाइस सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ वजीर एक्स ऐप को आपको किस तरह से यूज़ करना है। जैसे आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आपको एंटर कर देना है। जैसे आप अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर करेंगे तो आपको एक ओटीपी आएगा, उस ओ टी पी को यहाँ पर एंटर कर देना। उसके बाद में आप यहाँ पर एक्सेस कर पाएंगे इस एप्लीकेशन में। तो गाइस यहाँ पर आपको doge coin buy करने के लिए सबसे पहले कुछ अमाउंट यहाँ पर डिपॉजिट करना होगा, लेकिन उससे पहले भी कुछ यहाँ पर फॉर्मेलिटीज़ है जो आपको पूरी करनी पड़ेगी। तो सबसे पहले यहाँ पर क्या डिटेल आपको फिलअप करना पड़ेगा वो भी मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पर अपना प्रोफाइल पर क्लिक करता हूँ, सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना नाम और ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर ये सब रजिस्टर कर देना। उसके बाद में आपको वेरीफाई your account करना है। तो गाइस वेरीफाई your account करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना है। तो गाइस क्या क्या यहाँ पर रिक्वायरमेंट है वेरीफाई करने के लिए वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं वेरीफाई अकाउंट जैसे यहाँ पर ओपन होगा, सबसे पहले यहाँ पर आपको कंट्री सेलेक्ट करने के लिए बोलेगा, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जो भी कंट्रीज है वो सारी यहाँ पर आ जाएगी। तो जैसे कि हमारा कंट्री इंडिया है तो इंडिया पर आपको एक बार क्लिक करना है। इंडिया पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, विदाउट केवाईसी और विद केवाईसी। तो गाइस चाहे तो आप इसको एक बार ट्रायल भी कर सकते हैं इसकी फॉर now पे क्लिक करके, और अगर आप अपना केवाईसी कंप्लीट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है कंप्लीट केवाईसी पे। तो गाइस सबसे पहले आपको यहाँ से पूछेगा कंट्री, आपको कंट्री सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद में आपसे पूछेगा टाइप ऑफ केवाईसी। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे, पर्सनल और कंपनी। आप यहाँ पर पर्सनल अपना केवाईसी करने वाले तो यहाँ पर आपको पर्सनल पे क्लिक कर देना। उसके बाद में आपसे पूछेगा पर्सनल इन्फॉर्मेशन। तो यहाँ पर गाइज आपको फर्स्ट नेम लिख देना अपना और सेकंड नेम यानी कि अपना मिडिल नेम आपको अपने फादर का नेम यहाँ पर ऐड करना है। उसके बाद में लास्ट नेम पूछेगा, यहाँ पर आपको अपना सर नेम ऐड कर देना। उसके बाद में यहाँ पर आपको अपना डीओबी ऐड करना है और फिर आपको यहाँ पर अपना एड्रेस, जो भी आपका जेन्युइन एड्रेस है, और उसके बाद यानी कौन से स्टेट से आप बिलोंग करते, कौन से सिटी से आप बिलोंग करते, वो सब यहाँ पर आपको फिलअप करना है। उसके बाद आपके सिटी का जिप कोड या फिर पिन कोड यहाँ पर आपको ऐड करना है। Then यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई देगा पैन कार्ड नंबर और री एंटर पैन कार्ड नंबर, यानी आपको अपने पैन कार्ड का नंबर यहाँ पर दो बार एंटर करना है। उसके बाद में यहाँ से पूछेगा अपलोड पैन कार्ड, यानी आपका जो भी पैन कार्ड है उसका एक फ़ोटो क्लिक करके आपको रखना है और यहाँ से अपलोड पैन कार्ड पे इस वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपने पैन कार्ड की कॉपी को यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर ये वाला ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा डॉक्यूमेंट टाइप। तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Aadhaar card, passport, driving licence. तो आपके पास जो भी इनमें से एक डॉक्यूमेंट है उसके साथ आप इसको केवाईसी को कंप्लीट कर सकते हैं। तो सपोज़ कीजिए आपके पास आधार कार्ड है तो आधार कार्ड पे एक बार क्लिक करना है और यहाँ पर आपको आधार नंबर डालना है और एक बार फिर आपको यहाँ पर आधार नंबर ऐड करना है। उसके बाद में upload front of Aadhaar card, यानी आपको अपने आधार कार्ड का फ्रंट कॉपी आपको यहाँ पर अपलोड कर देना। उसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है upload back of Aadhaar card, यानी जो बैक साइड है आधार कार्ड की वो भी आपको यहाँ पर अपलोड कर देनी है। उसके बाद यहाँ पर आपको ये वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा upload selfie while holding your Aadhaar card, यानी आपको अपने हाथ में अपने आधार कार्ड को लेना है और अपने आधार कार्ड के साथ में आपको एक सेल्फी क्लिक करना है, then आपको यहाँ पर वो अपलोड कर देना है। तो गाइस बस इतना ही आपको प्रोसेस कंप्लीट करना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको सबमिट फॉर वेरिफिकेशन इस वाले ऑप्शन पर आपको एक बार क्लिक कर देना और कुछ ही देर में आपका केवाईसी यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए गाइस अब हम यहाँ पर बात करते हैं किस तरह से आप बाय कर सकते हैं डोज कॉइन को। तो गाइस सबसे पहले आपको इस वाले ऑप्शन पर आ जाना है। लास्ट में आपको ये वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा फंड। यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले आपको डिपॉजिट करना है। तो गाइस केवाईसी कंप्लीट करने के बाद आपको इस वाले ऑप्शन पर आ जाना है, डिपॉजिट वाले ऑप्शन पर। यहाँ पर आपको एक बार क्लिक करना है। तो गाइस यहाँ से आप जितना अमाउंट ऐड करना चाहे उतना अमाउंट आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो शुरू में आप छोटे अमाउंट के साथ में भी इसको शुरू कर सकते हैं, लाइक 500, 1000 या फिर 2000 के साथ में आप इसको यहाँ से शुरू कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आपको दोनों ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे, डिपॉजिट और विड्रॉ दोनों ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। तो जो भी आप यहाँ पर अमाउंट ऐड करना चाहते हैं वो आप यहाँ से कर सकते हैं डिपॉजिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके। सो गाइस फॉर एग्जांपल आपने 500 रुपीज़ यहाँ पर डिपॉजिट कर लिया अपने वॉलेट में, उसके बाद में किस तरह से आप बाय कर सकते हैं डोज कॉइन को। तो चलिए मैं यहाँ पर बैक चलता हूँ और आपको क्लियरली यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो गाइस जैसे मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ doge coin, doge coin I N R, alright, तो मैंने यहाँ पर क्लिक किया। उसके बाद में यहाँ पर आपको ये वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा बाय एंड सेल। तो यहाँ पर आपको एक बार क्लिक करना है। तो गाइस यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिमिट है और स्टॉप लिमिट है, तो जितना चाहे आप यहाँ से बाई कर सकते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको यहाँ पर करना क्या है, सबसे पहले आपको अमाउंट सेट करना है, यानी कितना डोज कॉइन आप यहाँ से बाई करना चाहते हैं, परचेस करना चाहते हैं। तो सपोज़ कीजिए मैं यहाँ से टेन सेलेक्ट कर लेता हूँ, टेन डोज कॉइन मैं यहाँ पर बाई करना चाहता हूँ। तो गाइस टेन डोज कॉइन का प्राइस मुझे यहाँ पर कितना पे करना पड़ेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं टू हंड्रेड ट्वेंटी थ्री रुपीज़ मुझे यहाँ पर पे करना पड़ेगा अगर मैं टेन डोज कॉइन यहाँ पर बाई करता हूँ। तो गाइस सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पर यहाँ पर आप चाहे तो बढ़ा भी सकते हैं, जितना भी आप अमाउंट डोज कॉइन का बाय करना चाहते हैं वो आप यहाँ से कर सकते हैं। तो गाइस इस टाइम पर आप यहाँ पर देख रहे हो एक डोज कॉइन का प्राइस जो है ट्वेंटी टू रुपीज़ हो चुका है। इस टाइम पर थोड़ा सा डिक्रीज चल रहा है, लेकिन आने वाले कुछ ही दिनों में एक बार फिर से बूम करने वाला है। तो गाइस यहाँ पर आपको सिंपली करना है, जितना अमाउंट आप यहाँ से बाय करना चाहते हैं उसको आपको सेट कर लेना है। उसके बाद में सिंपली आपको बाय पे क्लिक करना है। बाय पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ये पूछेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं एट प्राइस, यानी इतने प्राइस पर आप इसको यहाँ से बाय कर रहे हैं, कितना अमाउंट है डोज कॉइन का। यहाँ पर आप देख सकते हैं एटीन डोज कॉइन है और यहाँ पर आप देखते हैं टोटल अमाउंट, यानी आप कितना यहाँ पर पे करने वाले हैं। तो गाइस टोटल यहाँ पर चार सौ एक रुपया आप यहाँ पर पे करने वाले हैं। और इसको बाय करने के लिए सिंपली आपको करना क्या है, तो गाइस इसको बाय करने के लिए जैसे मैंने आपको बताया कुछ पहले ही आपको डिपॉजिट करना पड़ेगा वॉलेट में, तभी आप यहाँ से इसको बाय कर पाएंगे। तो सपोज़ कीजिए आपने फाइव हंड्रेड रुपीज़ डिपॉजिट किया, उसके बाद में हम फोर हंड्रेड रुपीज़ का यहाँ पर डोज कॉइन buy कर रहे हैं। तो इसको बाय करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है इस वाले ऑप्शन पर।
स्लाइड टू कंफर्म, बस आपको एक बार यहाँ पर ऐसे करना है और ये कंफर्म हो जाएगा और यहाँ से आप इसको बाई कर लेंगे, यानी 18 डोज कॉइन आपके अकाउंट में आ जाएंगे। अब जब भी इसका प्राइस बूम होगा आप इसको सेल कर सकते हो। गाइस सेल आपको कैसे करना है वो भी मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। तो गाइस फिर से आपको बाय एंड सेल पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको ये वाला ऑप्शन भी देखने के लिए मिल जाएगा, साथ में फर्स्ट में आपको बाय मिलेगा और यहाँ पर आपको सेल वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। तो गाइस सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना है सेल ऑप्शन पे। तो आपके पास 18 डोज कॉइन है, इनको आप यहाँ पर सेल करना चाहते हैं हाईएस्ट प्राइस पे। तो गाइस जब भी यहाँ पर हाईएस्ट प्राइस होगा तभी आपको इनको सेल करना है, इससे आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा प्रॉफिट यहाँ पर मिल जाएगा। तो सेल करने के लिए सिंपली आपको सेल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना और यहाँ से स्लाइड टू कंफर्म, यानी इसको एक बार स्लाइड कर देना और ऑटोमेटिकली यहाँ से आपके 18 डोज कॉइन जो है सेल हो जाएंगे और जो भी प्राइस आएगा वो डायरेक्टली आपके अकाउंट में आ जाएगा, उसको आप बहुत ही आसानी से विड्रॉ कर सकते हैं। तो गाइस इस तरह से आप डोज कॉइन को यूज़ कर सकते हैं और काफ़ी सारा पैसा यहाँ से आप कमा सकते हैं डोज कॉइन को बाय करके। तो गाइस अगर आपका कोई भी क्वेरीज है डोज कॉइन से रिलेटेड तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो इस वीडियो में इतने, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।